शास्त्रों के अनुसार वैशाख शुक्ल पक्ष की नवमी तिथि के दिन mata sita का पृथ्वी पर अवतरण माना जाता है। हिंदू पंचांग के अनुसार साल 2024 में 16 मई को सीता नवमी देश भर में मनाई जाएगी, जबकि कहीं-कहीं पर कल यानी कि 17 मई को भी सीता नवमी मानी गई है। मध्य प्रदेश के खरगोन जिले में मंडलेश्वर के प्राचीन जूना श्री राम मंदिर में भी कल 17 मई शुक्रवार को ही जानकी नवमी मनाई जाएगी। सीता नवमी के दिन व्रत, पूजन और दान का अत्यधिक महत्व बताया गया है। शास्त्रों की माने तो इस दिन किया गया दान चार धाम तीर्थों के बराबर होता है। व्रत रखकर सुहाग की वस्तुएं जरूरतमंदों को दान करने से सौभाग्य और सुख में वृद्धि होती है। कहा जाता है कि इस दिन किए गए छोटे-छोटे दान का फल कन्यादान के बराबर होता है। खरगोन के प्रसिद्ध ज्योतिषी gold medalist doctor Basant Soni ने local18 को बताया है कि रामायण के अनुसार मिथिला में बारिश नहीं होने से राज्य सूखा पड़ा था। यह देख राजा जनक बेहद चिंतित थे। तब उन्होंने ऋषियों के कहे अनुसार इंद्रदेव को प्रसन्न करने के लिए यज्ञ किया और खेत में हल से जुताई की। उस दौरान उन्हें खेत में कलश के घड़े से सीता माता मिली, जिसे उन्होंने अपनी पुत्री के रूप में स्वीकार किया और उसका नाम सीता रखा।
हम जानते हैं कि राजा जनक के राज्य में बारिश की बहुत कमी हो गई थी। जब ऋषियों ने उनसे कहा कि राजा जी, आप स्वयं नवमी के दिन यदि अपने खेत में हल चलाओगे तो बारिश होने की संभावना बनती है। क्योंकि राजा जनक के यहाँ पर कोई संतान भी नहीं थी, इसलिए राजा जनक ने जब अपने खेत में नवमी को हल चलाना शुरू किया, हल चलाते चलाते बारिश की शुरुआत भी हुई और उनका हल एक घड़े से टकरा कर रुक गया। वो घड़े के अंदर से एक मासूम बच्ची दिखी, उसका नामकरण होने के बाद उसका नाम सीता रखा। इस प्रकार से सीता नवमी की शुरुआत हुई और सुहागन महिलाएं उस दिन सुहाग की चीज़ें बांटकर अपने पति की लंबी आयु की कामना करती है और निसंतान महिलाएं अपने संतान की कामना के लिए इस त्यौहार को मनाती है, मंगल गीत गाती है और उपवास भी रखती है।
दुर्गा सप्तशती के अनुसार सीता को दुर्गा माँ का ही एक रूप माना जाता है। हिंदू धर्म में नवमी का बड़ा महत्व है। सीता नवमी को राम नवमी की तरह ही पवित्र और शुभ माना जाता है। इस दिन विधि विधान से प्रभु श्री राम और mata sita की पूजा करनी चाहिए। मांगलिक गीत गाए जाते हैं। इससे वैवाहिक जीवन सुखमय होता है और महादान के बराबर पुण्य प्राप्त होता है। सीता को धरती पुत्र भी कहा गया है, इसलिए किसान भी इस दिन अपने खेत में पूजन करते हैं तो पैदावार अच्छी होती है। साथ ही निसंतान दंपति इस दिन mata sita की पूजा करते हैं तो उन्हें भी संतान की प्राप्ति होती है। इस खबर में बताई गई किसी भी बात का News18 लोकल व्यक्तिगत समर्थन नहीं करता है। local18 के लिए खरगोन से दीपक पांडे की रिपोर्ट।